बेगुसराय के बलिया में ग्युवक की हत्या से नाराज लोगों ने नाशनल हाईवे का 30 पर जाम लगा दिया बलिया थाने के सदानंधपूर गाउं के निवासी रोशन कुमार को अगवा कर मौत के घाट उतारने का संसे निखेज मामला सामने आया है वहीं इस मामले में पुलीस की लापरवाही के खिलाफ गुसाय लोगों ने नाशनल हाईवे का 30 पर जाम लगा दिया बताय जा रहा है कि रोशन कुमार को उसके दोस्त दिलखुश कुमार ने घर से बुलाया था दिलखुश कुमार से मिलने के लिए घर से निकला रोशन कुमार लापता हो गया परिजनों ने इस बाबत बलिया थाने में अपरण का मामला भी दर्च करवाया था लेकिन पुलीस रोशन कुमार को तलाश नहीं सकी बाद में परिजनों को पता चला कि रोशन कुमार की हत्या कर दी गई बताय जो रहे कि गंगोर थाने में उसकी लाश रखी हुई है रोशन के हत्या की खबर से परिजनों में कोहरा मच गया परिजनों ने नाशनल हाईवे पर जाम लगा कर इंसाफ की गुहार लगाई पीडित मा ने पुलीस पर जमीन माफियाओं से मिले होने का आरूप लगाया प्रावला रखने हैं मिस्तिरी काउम कर इन घौर बनाए राला है आनूच है दिन नाए बावू जगर आएख मखलसा नहीं है नसाभी बने होते गरी पर जराख ले अगेल होता है ता उसाटेने होते जखने गरी वहीं रौशन के दोस्तर रौनक कुमार नी पुलीस पर भू माफियाओं से मिले होने का आरूप लगाया है रौनक ने बताया कि लिखित शकायत के बाद भी पुलीस ने कोई आक्शन नहीं लिया जपलाई होगाई उसका आणी आडमी है कॉई डलाल है लगाया के सब गरी अडमी के लिखिवाख लता है बच्चे उठाय करिया होने जमीनला कि जमीनी विवाद में सब उठा कि मार दिया है वह मृता के एक दोस्त जीवन कुमार ने भी बलिया थाने के पुलीस के रवये पर सवाल उठाया है पुलीस को जल से जल्द रोशन कुमार के हत्यारों को गिरफतार करना चाहे और हत्यारों को सक्से सक्त सजा दिराना चाहे महीं पेडित परिवार को भी हर मुम्किन मदद मौया करानी चाहे पंजाब के सिरी टीवी के लिए बेगु सराय से संतोष प्रसाथ के रिपोर्ट